पिछे मेरे फिर blossom देख रहे है यह भुए कर लग कंते हैंि इसमें लोग कोवर स्क्रीट बहुत कम रखते हैं, रुपी जाते हैं, कोई नो पार्किंग भी लगा देते हैं, किसी गाड़ी में समथ क्या जाती है, तो अपनी गाड़ी को रोकते मेंटनेंस वर्क भी कर सकता है, लेकिन यहां पर कुछ और ही है, रेस्क्व लाइन में लग पार्किंग भी खड़ी है, आपको लगता में यह किसे एक्सिडेंट हो सकता है, कोई वागं पीछे सा आ रहा हो, टेज गती से, साइड में उसको ओवर्टेकिंग जिगह ना मिले, वो तो साइड में ही दबाएगा ना, उसको एक्सिडेंट से पुरे पास रहे, और आज हम पानी लगा रहा था, हो सकता है, बस वाले को इस साइड से जिगह ना मिली हो, ट्रैफिक जादा हो, उस कारण उसने उसी साइड में अपनी लाइन में बस को कंटीनी चलाया, और बहुत पगड़ा एक्सिडेंट हुआ, इससे भी ग्राइवर साइड से, बस के पीछे की होती है, तीन सीट तक बस पूरी दब चुकी, पांशे लोगी तो फक्ता उसमें जान जाती होगी, और पुलीस पर साइड वारा जांच भी चल रही है, ये हाइवे देखिये, कितना कितनी तेज हैं और कितना ट्रैफिक है, इस पर कंटीनियो ये, और दिखाए और सबसे ब कहता है, तो ज्यादा मुव आता कोई करेगा नहीं, बसका दी ये पार कहेगा कि लाइन से पीछे करने, साइड लगा लिए, योगी जो भी ये लगवारा है, हम अपिल करेंगे नोईटा 30 से, उसकी जाच करा है, और ये साइड में जो विजनिस चल रहा है, इसको भी हटव कि यारी होगी, तो तक कर लगेगी, नहीं लगेगी, जो जो हम आ रहे है, नोईटा की तरफ से परीचो की साइड बढ़ रहे है, अभी तक हमने कम सख़म 20-60 वाले लेग लेगी है, हर 200-300 मितर नाज पर लेगा, इसे लिता होगा, जो लिता होगी गिरेगा, इसे लिता काड़ी लगेगी, तो एक्सिडेंट होने के पूरे-पूरे फात्र बनते हैं, इसको मैं मेडम से अपील करूंगा, कि इसको जल्दी से जल्दी अटवाएं, इस तरह से सड़कों पे अफाद्रता नहीं चलेगी,